सर, CET का एक्जाम अभी हुआ है, अब किस तरीके से नोक्रियों की तेयारी है? हरियाना में यह वाओं जो है लगातार इंदजार कर रहे हैं नोक्रियों को लेकर के सरकारी नोक्रियों CET के एक्जाम में जो हमारा Common Eligibility Test है उसमें लगबग 7,73,572 लोग अपियर हुए थे, जिसमें से 3,53,526 लोग उतिरण हुए है और अभी अगले 15 दिन में लगबग 65,000 जो पोस्टों के अंगेस्ट एड़ोटेजमेंट हो जाएगी और अब की बार हम ये कर रहे हैं कि सारी एड़ोटेजमेंट हम एक ही दिन देंगे ताकि बच्चे किसी confusion में न रहें और वो अपनी priority के हिशाव से अपने आवेदन कर सकें अगले 15 दिन में विग्यापन जारी हो जाएगा ये 15 दिन में विग्यापन होगा कौन-कौन से ग्रूप की नोकरिया होंगी और सिर्फ CT पास उमीदवारी इनके अंदर आवेदन कर सकेंगे बिल्कुल CT पास ही उमीदवार जो है वो क्वालिफाई है कि वो अगली पोस्ट के लिए आवेदन कर सकता है हमारे स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जो C कलास है अगर उसमें टीचर छोड़ दे हम साड़े 7000 तो उसके अलावात 30500 पोस्टे जो हैं वो हमारे पास सरकार की तर सरकार ने हमारे को करने के लिए कहा जिसमें 5000 मेल और 1000 फीमेल कंडिडेट और इसके साथ टीजी टी साड़े 7000 अगर इन सब का टोटल करें लगभग 42000 से उपर C कलास के लिए और D कलास के लिए लगभग 20,000 आवेदन के लिए हम अपलाई कराएंगे बच्चों से अभी और पहले चरण में लगभग 14000 के लिए अपलाई कराएंगे D में क्योंकि D का अभी CET होना है और वो प्रस्तावित है चार पांच मार्च और 10 और 11 मार्च को कि इतने लोग उसके अंदर आवेदन कर चुके हैं D कलास के लिए ग्रूप के लिए अगर हम बात करें D कलास और C कलास में लगभग सभी कंडिडेट बराबर कंडिडेट थे जिनोंने अपलाई किया था 11,22,000 लोगों ने तो अब हमने उनका अवलोकन किया तो हमने ये पाया कि लगभग साड़े दस लाख जो कंडिडेट हैं वो कोमन हैं D और C में कुछ 17,000 कंडिडेट ऐसे हैं जिनोंने डी नहीं भरा उन्होंने शिरफ C भरा था तो एक तरह ऐसे ये अनुमान है कि 10,54,000 लोग जो हैं D के लिए अपियर होंगे सर आप फरवरी के पहले सब्ता में क्योंकि 15 दिन बाद आप कह रहे हैं कि करीब 65,000 नोक्रियां जो हैं वो आप निकालने जा रहे हैं इसके अंदर नोक्रियों के अगर हम बात करें अभी D का जो CET है वो नहीं हुआ है नोक्रियों का जो इस्तिहार है वो आप फरवरी के पहले सब्ता में निकाल देंगा जबकि D का जो टेस्ट है वो आप बता रहे हैं कि मार्च के अंदर तारीके निर्दारित की गई हैं ये किस तरीके से होगा सर्थ हमने जैसे सी का लिया है एक्जाम और आप रिजल्ट प की हैगतल की है कि न परिजल्ट देटियों एकई सर्थ हैं करहें इस्ट के लिए आ ताकि बच्चे उसके या प्रिपेर हो जाएं तरफ हैं चोंकी दार है माड़ी है अर्दली है धुर्बी है नाई है बेलडार है इस तरह की बहुत सी पोस्टे हैं जो डी कलास में आती है जिन को चतुरश्रेनिर कहते हैं से इटी जो अभी हुआ उसके अंदर कुछ तुटियां जो है वो पाई गई कुछ का कहना था कि पीपी की बज़े से सही अंक नहीं मिले है कुछ कामिया जो है चातरों की तरफ से उसमें बताई गई उसको लेकर के क्या विचार किया जा रहा है यह हमारा पहला प्रियास था और पहले प्रियास में कुछ तुटिया रह जाती हैं और हमने एक आधा आपने जो नोटी पिकेसं कि हम सारी वैरिपेशन जो है वो टेपल ट्रिपल पी के अधार पे करेंगे तो ट्रिपल पी में ही कुछ तुरूटियां पाई गई हैं तो इसलिए हमें एक पोर्टल खोल रहे हैं कि अगर किसी कंडिडेट को कोई कलेम करना है या किसी को विड्राल करने है किसी ने कलेम किया कि मेरे घर में नोकरी नहीं है और वो ए लेगा, तो इस तरह कि जो कुछ तूटियां हुई है, कि जिसको नंबर मिलने चाहिएं तो उसको मिलें नी, किसी को नंबर, जिसने क्लेम भी नहीं किया था, वो परिवार पहचाते के अधार कि परी हम प्वार कर दे दिए ग्रांट तो इस लिए हम 15 दिन के लिए पोर्टल खोल रहे हैं, ताकि इन सारी त्रोटियों को हम ठीक कर सकें. पॉर्टल सर कहां पर आविदक जो है, उसको देख सकते हैं, क्या उसका जो यूजर ने में वो रहेगा? वो ओन लाईनी है, ओन लाईनी बच्चों को हम एक लिंक देंगे, उस लिंक पे जाके, लिंक ہी नहीं देंगे, प्रेसक्राइब परफॉर्मा भी देंगे, कि आपने अपनी कम्प्लेन्ड दिया, जो आपका कलेम है, वो इस उस परफॉर्मे में आपने फिल अप करना है कब तक दूर कर दिया जाएगा सर पंदरे दिन में तो आप खोलने की बात कर रहे हैं उधर दूसरी तरफ नोकरियों के आवेदन इस्तेहर भी आप निकालने की बात करें नहीं यह जो अपडेट है और विग्यापन है यह आपस म टाइम रहेगा जो नोकरियों के इस्तेहार निकल रहा है कितने समय तक आवेदन जो है वो किया जा सकेगा जो सुप्रीम कोट हाई कोट की गाइडलाइन है उसे उसमें कम से कम 21 दिन बच्चों को देने होते हैं तो अभी हम विचार कर रहे हैं कि हम 21 दिन दें या एक महीना दें या 21 दिन दे के कुछ साथ दिन दुबारा बढ़ा दें डेट तो अभी विचार हो रहा है तो डी ग्रूप के सर किस तरीके से आवेदन कर पाएंगे क्यों के तो एक्जाम अभी नहीं होए होंगे मार्च में एक्जाम ने डी ग्रूप के लिए कोई आवेदन दूसरा आवेदन नहीं है जो उन्होंने सीटी में आवेदन किया है उसके अधार पर ही जो हमारे चोदा अगर वो उत्तीन हो जाते हैं तो उन्हें कंसेंट लेंगे सिरफ 14,000 लोग जो कंसेंट देंगे टोपर उनको सिद्धी नोकरी देंगे उनका कोई फर्दर टेस्ट नहीं कितना समय इस पूरी पर क्रिया में लगेगा कब टेस्ट जैसे आपने बताए किस दिनी आए एक महीने का समय देंगे उसके बाद टेस्ट कब तक हो जाएगा रिजल्ट कब तक आ जाएगा और ये नोक्रियां जो 65,000 का आप दावा कर रहे हैं कब तक मिल जाएंगे काल सारी अथरोटी के एक मीटिव होई थी जिसमें मैं भी था सीम साब की चेरमें सीब में सीम साब ने 31 दिसंबर 2023 का हमने टारगेट दिया है पर मुझे पूरी उमीद है कि अगर 31 दिसंबर नहीं तो 31 मार्च दो हजार चोबिस तक ये पूरा का पूरा 65,000 का जो भरती का टार के अंद तक जो हैं आप देने जा रहे हैं अभी तक भरतियां कितनी हो चुकी हैं विभाग के अंदर क्योंकि बेरोजगारी को लेकर के तमाम दूसरी बाते भी राजनितिक तोर पर देखने के लिए मिलती हैं लेकिन HSSC के माद्यम से कितनी भरतियां अभी तक हो चलो मैं कोई राजनितिक नहीं हूँ मैं राजनितिक बासाभी नहीं बोलूँगा पर इन आठ सालों में लगबग एक लाक भरती HSSC कर चुका है और मैं 24 मारच 22 में आया था चेर्मेन उसके बाद हमने 16,000 की भरती की है इस सरकार ने जो जो मनहुर सरकार है इसने लगबग HSSC के माद्यम से केवल HSSC के माद्यम से एक लाक लोगों को रोजगार दिया है यह तो ओन रिकार्ड है इसमें कोई जुटलाया नहीं जा सकता दूसरा CT कब होगा क्योंकि अब इसके बाद जो तमाम अभ्यारति हैं उन्हें इंतजार रहेगा कि यह CT अगर दे दिया होता तो 65,000 जो नोक्री हैं उनके अंदर उनका भी जो नाम है वो हो सकता था तो CT को लेकर कि अब आगे क्या प्लानिंग रहेगी मार् और जो सी के लिए है वो 2022 का तो हो चुका है, जो 2023 का है, अक्तूबर और नौम्बर में होगा, ताकि उस टाइम तक जितने भी बच्चे पलसटू में हैं, या बी एक कर रहे हैं, वो क्वालिफाइ हो जाएं, और यह हर साल अक्तूबर और नौम्बर में CT के लिए एक्जाम होा करेगा और अभिहारतियों के क्या कहना चाएँगे सर आप bachelor आप माध्यार्टियों से तक किस तरीके से वह अपनी तयारी जो है वो रखें आगे के लिए और सरकारी नोकरी हुआ जूँआ, मैं आपके माध्यम से जो उमिदवार हैं, हमारे कंडिडेट हैं, उनके लिए मेरी सुब कामनाएoger हैं, और वो अपने अगले एक्जाम की पूरी तैयारी करें, विग्यापन होने वाला है, विग्यापन के एक तींद महिने बाद एक्जाम होगा, और अब की बार जो एक्जाम होगा उसकी जो जो जोब है जोब अधारित क्वस्चन उससे ज्यादा पूछे जाएंगे लगबग सतर परसेंट क्वस्चन जो है जोब अधारित पूछे जाएंगे जैसे कोई व्यक्ति जेई सिविल है तो हम जेई इंजिनिरिंग उससे सतर परसेंट पूछे जिसमें 10 नंबर का कंप्यूटर जरूरी है और 20 नंबर